जी हाँ, स्वागत है आपका। तो इसके पिछले वीडियो में अब तक 200 अति महत्वपूर्ण प्रश्नों पर हम अभ्यास कर चुके हैं। अगर आपने वो मिस किया है तो आप प्लेलिस्ट में जा करके उन तमाम महत्वपूर्ण प्रश्नों को आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। ये वही प्रश्न है जो भूगोल के अति महत्वपूर्ण प्रश्नों में शामिल है और अक्सर यहाँ से प्रश्न पूछे जाते हैं। सारा खेल प्रैक्टिस का ही है, प्रैक्टिस करते रहिए ताकि पेपर में गलतियाँ कम से कम हो। चलिए प्रश्न नंबर 201 की बात करते हैं। सुल्तानपुर पक्षी अभ्यारण्य किस राज्य में है? तो सही जवाब क्या होगा? ये हो जाएगा आपका हरियाणा। ठीक, यानी 200 का 201 का सी ऑप्शन इसमें सही होगा। चलिए प्रश्न नंबर 202 की बात करते हैं कि निम्नलिखित में से कौन सा अभ्यारण्य जंगली हाथियों के लिए प्रसिद्ध है? ये चार ऑप्शंस हो गए। सही जवाब क्या होगा? पेरियार। और प्रश्न नंबर 203 है कि नल सरोवर पक्षी अभ्यारण्य किस राज्य में स्थित है? सही जवाब होगा गुजरात। और प्रश्न नंबर 204 की बात करें कि भारत के सर्वाधिक क्षेत्र पर किस प्रकार की मिट्टी पाई जाती है? तो सही जवाब क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए, यानी जलोढ़ मिट्टी पाई जाती है। अब बात करते हैं अगले बेहद महत्वपूर्ण प्रश्न की। यहाँ से अक्सर ये प्रश्न पूछे जाते हैं, बेहद महत्वपूर्ण प्रश्न, और इन महत्वपूर्ण प्रश्नों पर आप प्रैक्टिस करते रहिए। नवीन जलोढ़ मिट्टी को किस नाम से जाना जाता है? सही जवाब क्या होगा? खादर। ठीक, चलिए हम मौका भी आपको देते हैं, आप हमारे उत्तर आने से पहले आपका उत्तर आना चाहिए। और गंगा के मैदानों की पुरानी कछारी मिट्टी क्या कहलाती है? ये रहे चार ऑप्शंस, और सही जवाब क्या हो जाएगा? 206 का इसमें बी ऑप्शन यानी बांगर कहलाता है। ठीक है, चलिए प्रश्न नंबर 207, कपास की खेती के लिए सर्वोत्तम मिट्टी कौन सी है? ठीक, तो इसके लिए सही जवाब होगा आपकी काली मिट्टी, यानी 207 का डी ऑप्शन सही होगा। ठीक, चलिए प्रश्न नंबर 208 है कि रेगुड़ नाम है, किसका रेगुड़ नाम है? तो सही जवाब काली मिट्टी का दूसरा नाम है। क्वेश्चन नंबर 209 है, किस मिट्टी में कृषि के लिए अधिक सिंचाई की आवश्यकता नहीं पड़ती है? सही जवाब काली मिट्टी। चलिए प्रश्न नंबर 210 की बात करें कि लेटराइट मिट्टी की प्रधानता है, क्या प्रधानता है ये बताना है। ऑप्शन ये होगा मालाबार तटीय प्रदेश में पाया जाता है। चलिए 211 की बात करते हैं, धान की खेती के लिए सर्वाधिक उपयुक्त मिट्टी कौन सी है? सही जवाब क्या होगा? जलोढ़ मिट्टी। ठीक, चलिए प्रश्न नंबर 212 की बात करें कि लाल मिट्टी का विस्तार पाया जाता है, कहाँ पर पाया जाता है? उपरोक्त सभी। ठीक, चलिए नेक्स्ट पॉइंट 213 है, मृदा अपरदन को किस प्रकार रोका जा सकता है? चलिए इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? वन रोपण के द्वारा रोक, रोका जा सकता है।
214, भारत के उत्तरी मैदान में किस मिट्टी का सर्वाधिक विस्तार है? ये चार ऑप्शन, सही जवाब जलोढ़ मिट्टी का विस्तार है। प्रश्न नंबर 215, काली मिट्टी का विस्तार पाया जाता है कहाँ पर? इसका सही जवाब हो जाएगा महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, गुजरात, यानी सभी में। और 216, भारत में किस प्रकार की जलवायु पाई जाती है? सही जवाब क्या हो जाएगा? उष्णकटिबंधीय मानसूनी जलवायु पाई जाती है। प्रश्न नंबर 217, भारत में सबसे ज़्यादा गर्म स्थान है कहाँ पर? तो इसका सही ऑप्शन हो जाएगा जैसलमेर। ये भारत का सबसे गर्म स्थान है दिए गए ऑप्शंस के अकॉर्डिंग। प्रश्न नंबर 218, ग्रीष्म ऋतु में उत्तर पश्चिम भारत में चलने वाली गर्म और शुष्क हवाओं को कहा जाता है, क्या कहते हैं ये बताना है। ठीक, 218 का डी ऑप्शन यानी लू कहते हैं। चलिए प्रश्न नंबर 219, जाड़े के दिनों के उत्तर पश्चिम भारत के मैदानी भागों में किस कारण से वर्षा होती है? सही जवाब क्या होगा? पश्चिमी विक्षोभों से। ठीक, चलिए अगले प्रश्न की तरफ। भारत में अधिकांश वर्षा होती है, ठीक है, तो इसका सही जवाब क्या होगा? दक्षिण पश्चिमी मानसून से। 221, तमिलनाडु में शीतकालीन वर्षा का कारण क्या है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा उत्तर पूर्वी मानसून। क्वेश्चन नंबर 222, भारत में सर्वाधिक वर्षा पाने वाला स्थान कौन सा है? तो इसका सही जवाब क्या होगा? मासिनराम। और प्रश्न नंबर 223 है कि भारत में सबसे कम वर्षा वाला स्थान कौन सा है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी हो जाएगा लेह। और प्रश्न नंबर 224 है कि आम्र वर्षा यानी मैंगो शॉवर्स कहाँ पर है? ठीक है, तो 224 का बी ऑप्शन मानसून से पूर्व पश्चिमी तटीय प्रदेश में होने वाली वर्षा को आम्र वर्षा कहते हैं। ठीक, चलिए ग्रीष्म काल में आने वाले तूफानों को किस राज्य में काल बैसाखी के नाम से जाना जाता है? ये चार ऑप्शंस आपके सामने हैं और सही जवाब चुनकर बताइए। पश्चिमी बंगाल, ठीक है, पश्चिम बंगाल। चलिए प्रश्न नंबर 226 है कि दक्षिण पश्चिम मानसून निम्नलिखित में से किस राज्य में सर्वप्रथम प्रवेश करती है? ये चार ऑप्शंस हैं और सही जवाब क्या होगा? केरल। ठीक, चलिए प्रश्न नंबर 227 की बात करें। दिल्ली में अधिक वर्षा वार्षिक तापांतर का कारण क्या है? तो इसका सही जवाब क्या होगा? सी, समुद्र से अधिक दूरी। अगले महत्वपूर्ण प्रश्न की तरफ 228 नंबर, निम्नलिखित में से कहाँ महाद्वीपीय जलवायु पाई जाती है? ये चार ऑप्शंस और सही जवाब क्या होगा? दिल्ली। ठीक, चलिए प्रश्न नंबर 220 है एल नीनो के बारे में कौन सा कथन सत्य है? ये चार ऑप्शंस हैं और ये चारों ऑप्शंस आप पढ़ लीजिए और फिर बताइए सही जवाब क्या होगा। उपरोक्त सभी सही है। ठीक, चलिए प्रश्न नंबर 230, मानसून निर्वर्तन से सबसे अधिक वर्षा कहाँ पर होती है? तो इसका सही जवाब क्या होगा? चेन्नई। ठीक, हम आपको बताने का समय दे रहे हैं, आप सोच समझ कर जवाब देते रहिए। हमारे उत्तर आने से पहले आपका उत्तर आना चाहिए। भारत का सबसे बड़ा चावल उत्पादक राज्य कौन सा है? सही जवाब क्या होगा? पश्चिम बंगाल। ठीक, चलिए 232, भारत की सर्वाधिक भूमि में कौन सी फसल उगाई जाती है? सही जवाब धान। 233, रबी की फसल कौन सी है? ये चार ऑप्शंस रहे, इसका जवाब तो दे ही डालो, ये सभी है, गेहूं, मटर, राई। चौंतीस, दो सौ चौंतीस, खरीफ की फसल कौन सी है? ये चार ऑप्शंस, सही जवाब ये सभी, धान, मक्का, मूंगफली। 235, भारत का सबसे बड़ा मूंगफली उत्पादक राज्य कौन सा है? सही जवाब गुजरात। प्रश्न नंबर 236, भारत का सबसे बड़ा गन्ना उत्पादक राज्य कौन सा है? सही जवाब उत्तर प्रदेश। चलिए प्रश्न नंबर 237, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? ठीक है, ये चार ऑप्शंस हैं और सही जवाब क्या होगा, पढ़ के जवाब दीजिएगा। ये कपास गुजरात, ठीक है ना, ये सुमेलित नहीं है। बाकी चाय असम, तंबाकू आंध्र प्रदेश, रेशम कर्नाटक, ये सुमेलित है। दो सौ सत्ता, दो सौ सैंतीस का डी ऑप्शन ये इसमें सुमेलित नहीं है। चलिए प्रश्न नंबर 238 की बात करें, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? ठीक है, कृषि क्रांत और संबंधित उत्पादन। ठीक, 238 का सही जवाब क्या हो जाएगा? डी, रजत चांदी। ठीक है, ये सुमेलित नहीं है, जबकि हरित खाद्यान्न, श्वेत दुग्ध और गुलाबी झींगा मछली से संबंधित है। चलिए प्रश्न नंबर दो सौ उनतालीस की बात करें कि निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है। ये चार ऑप्शंस आपको मिलेंगे, इसमें भी दो सौ उनतालीस का सही जवाब क्या होगा? इसमें भी डी ऑप्शंस आपको मिलेगा। ठीक है, ये सुमेलित नहीं है। बाकी पीली तिलहन से, भूरी उर्वरक से सुमेलित है। ठीक है, चलिए अगले महत्वपूर्ण प्रश्न की तरफ, प्रश्न नंबर 240, किस फसल की बुआई तथा कटाई के बीच सर्वाधिक अंतराल पाया जाता है? ये चार ऑप्शंस हैं और सही जवाब क्या हो जाएगा? गन्ना। ठीक, चलिए प्रश्न नंबर 241, ऑपरेशन फ्लड का संबंध किससे है? दुग्ध उत्पादन से। 242, भारत में हरित क्रांति से जुड़े वैज्ञानिक हैं। ये चार ऑप्शन ले लीजिए और सही जवाब बताइए, डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन। 243, दुग्ध उत्पादन में भारत का विश्व में कौन सा स्थान है?
दो सौ तिरालीस का सही जवाब क्या होगा? ऑप्शन सी ये प्रथम स्थान है। ठीक, चलिए दो सौ चौवालीस, गुजरात का सबसे महत्वपूर्ण तेल क्षेत्र कौन सा है? ये चार ऑप्शंस और सही जवाब क्या होगा? दो सौ चौवालीस का बी अंकलेश्वर। चलिए प्रश्न नंबर दो सौ पैंतालीस की तरफ। सिंहभूम उत्तराखंड के किसके लिए प्रसिद्ध है? सही जवाब क्या होगा? ये लोहा के लिए प्रसिद्ध है सिंहभूम। 245 का इसमें डी ऑप्शन सही है। चलिए प्रश्न नंबर 246 है, कुद्रेमुख लौह खनिज परियोजना किस राज्य में स्थित है? सही जवाब कर्नाटक में। चलिए प्रश्न नंबर दो सौ सैंतालीस, भारत में सर्वाधिक कोयला भंडार पाए जाते हैं कहाँ पर? सही जवाब झारखंड में। प्रश्न नंबर 248 है कि भारत में खनिज तेल का उत्पादन सर्वप्रथम कहाँ किया गया था? तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? डिगबोई। चलिए अगले महत्वपूर्ण प्रश्न की तरफ, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म है जो सुमेलित नहीं है? ठीक है, ये चार ऑप्शंस हो गए, इन चारों ऑप्शंस में से सही जवाब देना है कि कौन सा सुमेलित नहीं है। ये लौह अयस्क बिहार ये सुमेलित नहीं है, बाकी अभ्रक झारखंड, सोना कर्नाटक, लिग्नाइट तमिलनाडु ये सुमेलित है। ठीक, तो एक ही क्वेश्चन में चार पांच प्रश्न छिपे हुए हैं, तो इन पर भी आप ध्यान देते रहिए। ठीक, खेतड़ी किसके लिए प्रसिद्ध है? तो बहुत फेमस क्वेश्चन है, अक्सर ये पूछा जाता है, तांबा। बैलाडिला, ठीक है, ये किसके लिए प्रसिद्ध है? बैलाडिला किसके लिए प्रसिद्ध है? इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? लौह अयस्क के लिए प्रसिद्ध है। अब बात करते हैं हम प्रश्न नंबर दो सौ बावन की। इनमें से कौन सुमेलित नहीं है? ये बताना है कि कौन सा सुमेलित नहीं है। तो सही जवाब मोटर कार सीतामढ़ी, ये सुमेलित नहीं है। बाकी लोकोमोटिव वाराणसी, रेल डिब्बा कपूरथला, विद्युत इंजन चितरंजन, ये सुमेलित है। चलिए अगले महत्वपूर्ण प्रश्न की तरफ। भारत में सबसे बड़ा तेल शोधन कारखाना है कहाँ पर स्थित है, ये बताना है। जामनगर, यानी दो सौ तिरपन का सी ऑप्शन इसमें सही है। चलिए दो सौ चौवन का पिंपरी संबंधित है, किससे संबंधित है ये बताना है। पेंसिलिन उद्योग के लिए। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ। भारत का प्रथम स्टील प्रोजेक्ट शहर स्थापित किया गया, इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? जमशेदपुर। ठीक, चलिए प्रश्न नंबर दो सौ छप्पन है कि पंजाब में कौन सा स्थान हौजरी उद्योग के लिए प्रसिद्ध है? दो सौ छप्पन का ये ऑप्शन सही होगा, लुधियाना। चलिए प्रश्न नंबर दो सौ सत्तावन की तरफ। रोजगार की दृष्टि से भारत में सबसे बड़ा उद्योग कौन सा है? सही जवाब सूती वस्त्र। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेताजी सुभाष चंद्र बोस हवाई अड्डा कहाँ पर स्थित है? सही जवाब कोलकाता। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रथम संपर्क क्रांति ट्रेन चली, कहाँ चली? सही जवाब दिल्ली, चेन्नई। ठीक, चलिए प्रश्न नंबर 260, निम्नलिखित में से कौन सी रेलगाड़ी देश के सबसे लंबे रेल मार्ग पर चलती है? ये चार ऑप्शंस और सही जवाब क्या होगा? विवेक एक्सप्रेस। चलिए 261, बंदरगाहों में से कौन एक मुक्त व्यापार क्षेत्र है? 261 का सी कांडला। चलिए प्रश्न नंबर दो सौ बासठ की बात करें कि भारत के पूर्वी तट पर प्राकृतिक बंदरगाह कौन सा है? सही जवाब चेन्नई। नेक्स्ट क्वेश्चन, स्वर्णिम चतुर्भुज परियोजना किससे संबंधित है? सही जवाब सड़क परियोजना से संबंधित है। अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। प्रश्न नंबर दो सौ चौंसठ, हिमालय पर्वत श्रेणी का सबसे नवीन भाग कौन सा है? ये चार ऑप्शंस हैं और सही जवाब क्या हो जाएगा? बाह्य हिमालय। चलिए प्रश्न नंबर दो सौ पैंसठ की तरफ, कौन सी अक्षांश रेखा भारत के मध्य से होकर गुजरती है? ये चार ऑप्शंस और सही जवाब क्या होगा? कर्क रेखा। ठीक, चलिए दो सौ छियासठ, भारत का कौन सा भू आकृतिक प्रदेश प्राचीनतम है? ठीक, सही जवाब क्या होगा? प्रायद्वीपीय पठार। ठीक, चलिए दो सौ सड़सठ, हैदराबाद का जुड़वा नगर है। ये चार ऑप्शंस हो गया और सही जवाब क्या हो जाएगा? दो सौ सड़सठ का डी ऑप्शन सिकंदराबाद, 267 का डी सिकंदराबाद होगा। ठीक, चलिए 268, भारत का एकमात्र शीत मरुस्थल कौन सा है? सही जवाब लद्दाख। नेक्स्ट क्वेश्चन, पाकिस्तान की सीमा से लगे भारतीय राज्य कौन कौन से हैं? ये चार ऑप्शंस ले लीजिए, कौन कौन से हैं ये बताना है। पढ़ लीजिए क्वेश्चन को, उसके बाद जवाब दीजिए। सी गुजरात, राजस्थान, पंजाब और जम्मू कश्मीर। नेक्स्ट, भारत के सबसे दक्षिणी भाग में कौन सी पहाड़ी स्थित है? चार ऑप्शंस ले लीजिए, सही जवाब कार्डेमम। नेक्स्ट, गारो खासी जयंतिया पहाड़ियाँ ये किस राज्य में स्थित हैं? सही जवाब मेघालय। चलिए अगले प्रश्न की तरफ, खैबर दर्रा कहाँ पर स्थित है? सही जवाब पाकिस्तान। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस नदी को बिहार का शोक कहा जाता है? Kosi. Next question, rift valley से होकर बहने वाली कौन सी नदी है? ये चार ऑप्शन है, सही जवाब क्या होगा? नर्मदा। नदियों को आपस में जोड़ने का प्रस्ताव किसके शासनकाल में रखा गया था? ये चार ऑप्शंस, सही जवाब अटल बिहारी वाजपेयी के शासनकाल में। चलिए प्रश्न नंबर 276 की तरफ। जम्मू कश्मीर की राजधानी श्रीनगर किस नदी के तट पर स्थित है? ये चार ऑप्शंस ले लीजिए और सही जवाब चुनकर बताइए। झेलम। उज्जैन किस नदी के किनारे स्थित है? सही जवाब क्षिप्रा। मैथान, बाल पहाड़ी और तिलैया बांध किस नदी पर बनाए गए हैं? ये चार ऑप्शंस, सही जवाब बराबर। दो सौ सत्तान, दो सौ उन्यासी, भारत की प्रसिद्ध लैगून झील है कहाँ पर है? सही जवाब चिल्का। 280, ककोलत जलप्रपात बिहार के किस राज्य में स्थित है? सही जवाब नवादा। नेक्स्ट, काकरापार परियोजना किस नदी से संबंधित है? सही जवाब ताप्ती। प्रश्न नंबर 282, सरदार सरोवर परियोजना किस राज्य में निर्माणाधीन है? सही जवाब गुजरात। भारत के उत्तर पश्चिमी भाग में शीतकालीन वर्षा का कारण क्या है? सही जवाब उपरोक्त में से कोई नहीं। दो सौ चौरासी, मानसून किस भाषा का शब्द है? अरबी। प्रश्न नंबर 285, राष्ट्रीय पर्यावरण इंजीनियरिंग शोध संस्थान कहाँ पर स्थित है? सही जवाब नागपुर। भारत में प्रमुख वनस्पति कौन-कौन सी है? सही जवाब पतझड़ वन। भारत में स्थापित प्रथम राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? चार ऑप्शंस, सही जवाब जिम कॉर्बेट उत्तराखंड। प्रश्न नंबर 288, किस मिट्टी का निर्माण बेसाल्ट चट्टानों के विखंडन से हुआ है? सही जवाब काली मिट्टी। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रश्न नंबर दो सौ नवासी, कृषि से भारतीय औद्योगिक विकास को बढ़ावा। जी हाँ, कृषि से भारतीय औद्योगिक विकास को बढ़ावा किस प्रकार मिलता है? ठीक है, तो ये चार ऑप्शंस हैं, इसका सही जवाब क्या होगा? ठीक है, चुन करके सही जवाब दीजिए। सही जवाब हो जाएगा कच्चे माल की आपूर्ति करके। ठीक, चलिए प्रश्न नंबर 290 है, सबसे छोटा महासागर कौन सा है? ये चार ऑप्शंस और सही जवाब आर्कटिक महासागर होगा। और दो सौ इक्यानवे है कि पर्यावरण में प्रदूषकों की उपस्थिति को सामान्यतः पीपीएम में व्यक्त किया जाता है। यहाँ पीपीएम का पूर्ण रूप क्या होगा? ठीक है, तो ये चार ऑप्शन दिए गए हैं, इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? पार्ट्स पर मिलियन। ठीक, चलिए प्रश्न नंबर दो सौ बानवे, वातावरण में मौजूद सल्फर के ऑक्साइड बारिश से धुल जाते हैं और क्या बनाते हैं ये बताना है। तो इसका सही जवाब हो जाएगा औद्योगिक धूम निर्माण बनाते हैं। ठीक है, ये इसका चौथा ऑप्शन सही होगा, यानी दो सौ बानवे का चौथा ऑप्शन सही है। फिर से देख लीजिएगा इसको। चलिए अब बात करते हैं प्रश्न नंबर दो सौ तिरानवे की। पश्चिमी राजस्थान की मृदा में किसका अधिक अंश होता है? ये चार ऑप्शन सुन लीजिए और सही जवाब क्या हो जाएगा? कैल्शियम। ठीक, चलिए प्रश्न नंबर दो सौ चौरानवे, लोहा इससे निकाला जाता है। ये चार ऑप्शन हैं, सही जवाब क्या होगा? हेमेटाइट। ये क्वेश्चन पूछे गए प्रश्न है। और समुद्र में ज्वार भाटा किसके कारण आता है? चारों ऑप्शन देख लीजिए और इसका तो जवाब दे ही सकते हैं आप, बहुत आसान भी है। चलिए, सूरज और चंद्रमा का संयुक्त प्रभाव के कारण। ठीक, चलिए प्रश्न नंबर दो सौ छियानवे, उत्तरी ध्रुवीय अनुवर प्रदेश यानी टुंड्रा है। ये चार ऑप्शंस देख लीजिए, ये क्वेश्चन अक्सर पूछा जाता है, इसको ध्यान से देख लीजिए। ठंडे रेगिस्तान। ठीक, चलिए प्रश्न नंबर दो सौ सत्तानवे, भारत में सूती वस्त्रों का दूसरा सबसे बड़ा उत्पादक राज्य कौन सा है? ये चार ऑप्शंस, गुजरात। ठीक है, चलिए अगले महत्वपूर्ण प्रश्न की तरफ। तीन सौ अति महत्वपूर्ण प्रश्न हम पूरा करने वाले हैं। भूकंप को दर्ज करने वाला उपकरण है, ये चार ऑप्शंस हैं और ये चारों ऑप्शंस में सही जवाब क्या होगा? सिस्मोग्राफ, जो कि कई बार हम लोग अभ्यास कर चुके हैं। दो सौ निन्यानवे है, वायु के प्रदूषण के लिए उत्तरदायी सर्वाधिक सामान्य कारण है। ये चार ऑप्शंस हैं, तो ये धुआं होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें। बाड़ बनाना, एकत्रित करना और ऊन कटाई जैसी गतिविधियां इससे संबंधित हैं। ये चार ऑप्शंस हैं, इसमें सही जवाब क्या हो जाएगा? इसका ऑप्शन बी यानी कपास, सूत की खेती। ठीक है, ये तीन सौ का बी ऑप्शन इसमें सही होगा। तो ये थे जियोग्राफी के वो महत्वपूर्ण प्रश्न जो अक्सर पेपर में पूछे जाते हैं। और भी महत्वपूर्ण प्रश्न है, तीन सौ एक है, रबड़ के बगीचे यहाँ पाए जाते हैं, कहाँ पर पाए जाते हैं? इसका सही जवाब हो जाएगा भूमध्य रेखीय क्षेत्रों में। और प्रश्न नंबर तीन सौ दो है, औद्योगिक क्रांति के फलस्वरूप ये हुआ, क्या हुआ है? इसमें चार ऑप्शन दिए गए हैं, तो हुआ प्रदूषणों में बढ़ोतरी हुई है। तो ये महत्वपूर्ण प्रश्न जो आपके पेपर के लिए बेहद उपयोगी है। Best of luck.